नमस्कार प्यारे बच्चों, मैं 2020-21 के सेशन में आपका स्वागत करती हूँ। क्लास सेवन्थ में पेज नंबर थ्री से स्टार्ट करेंगे। देखिए, पेज नंबर थ्री पे हमारे पास पेंसिल शेडिंग है। पहले आप पेंसिल शेडिंग करते आए हैं, पर इस बार पेंसिल शेडिंग के फोर टाइप्स हैं। ये हैं straight strokes, hatching, stippling and soft blending. तो पहले जो स्ट्रेट स्ट्रोक्स हैं, यहाँ पे ध्यान से देखेंगे, ये लाइट टोन है, यानी बहुत लाइट लाइट करके करने हैं हमने। ये मिडल टोन है, थोड़ा सा पेंसिल पे स्ट्रेस देना है, और ये डार्क टोन है। वैसे ही तीनों टोन्स जो हैं वो हर शेडिंग में चलेंगी। तो इसमें आप सिक्स बी पेंसिल का यूज़ करेंगे। आप सभी सिक्स बी पेंसिल ख़रीद लेंगे। देखिए, स्ट्रेट स्ट्रोक्स का मतलब है स्ट्रेट लाइंस में शेडिंग करना। तो हम यहाँ से देखिए light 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 straight lines लगाते जाएंगे। बहुत ध्यान से देखना है। देखिए कितनी लाइट लाइट लाइंस मैं लगा रही हूँ, और लाइंस जो हैं वो एक के साथ एक टच की होनी चाहिए, और यही लाइंस फिर ऐसे आगे भी पूरा जाएंगी, ये स्ट्रेट ही रहेंगी। ये देखिए, हमें यहाँ से ऐसे ऐसे नहीं लाइन लेनी है, हमें ऐसे टिक की तरह लगानी है, और ये ऐसे स्ट्रेट पूरा जाएंगी। ये देखिए इस तरह से ये स्ट्रेट स्ट्रोक्स हैं कि लाइंस भी हैं और शेडिंग भी नज़र आ रही है इस तरह से। ये आ गई लाइट टोन। अब थोड़ा सा पेंसिल पे हम जब स्ट्रेस देते हैं तो मिडल टोन, ये देखिए लाइंस एक साथ टच की होनी चाहिए। शेडिंग की जगह शेडिंग दिख रही है और लाइंस भी हमें नज़र आ रही हैं। और इसको हमने कंटिन्यू करना है तो यहाँ आगे से ऐसे कंटिन्यू करेंगे। ये देखिए, तो स्ट्रेट सी आगे तक चलेंगी, तो पता नहीं चलता है कि कहाँ से हमने दोबारा पेंसिल रखी है और कहाँ छोड़ा है। अगर हम लाइन को ऐसे स्टॉप करके करते हैं, ऐसे स्टॉप, तो जब हम आगे से कंटिन्यू करते हैं ना बेटा, तो देखिए यहाँ पे ये इस तरह का आ जाता है। तो ये नहीं होना चाहिए, ऐसे प्लेन प्लेन और स्मूथ ही रहनी चाहिए। अब है डार्क शेड, तो हम और ज़्यादा दबा के चलाएंगे पेंसिल को। ये देखिए इस तरह से। तो जब हम बीच में से स्टार्ट करेंगे तब भी हम इस तरह से ही करेंगे। ये पूरे पूरे बॉक्सेस आपने भरने हैं, ठीक है। तो कहीं भी लाइन जब हम स्टार्ट करते हैं तो इसका पता नहीं, बीच में अगर कोई जैसे लाइन छूट जाए तो आप बाद में वहाँ पे जाके लगा सकते हैं, बट ये सॉफ्टनेस आनी चाहिए और ये पैरेलल स्ट्रेट लाइंस में ही चलनी चाहिए। नेक्स्ट है हमारे पास हैचिंग। इसमें देखिए बेटा स्ट्रेट स्ट्रोक्स ही हैं जिनको हमने थोड़ा गैप दे के चलाना है। लाइट शेड आ गई, और जब हम इसको इस तरह से ऐसे क्रॉस कर देते हैं ये देखिए ऐसे। तो ये नेट सी बनती जाती है। ये जो नेट वाली शेडिंग है, यही हमारी हैचिंग है। देखिए मिडल टोन में, ये देखिए इस तरह से। और चाहें तो हम अपनी बुक को थोड़ा सा ऐसे घुमा के भी रख सकते हैं अपनी सहूलियत के अनुसार। तो ये देखिए मिडल टोन की हैचिंग आ गई। अब हमारी डार्क टोन की हैचिंग आती है। हम पेंसिल को स्ट्रेस दे के चलाएंगे, थोड़ा गैप दे के रखना है, तभी नेट जो है वो अच्छे से बनेगी। अब देखिए सेवन्थ क्लास की जो आपकी बुक है हिंदी की, एक खुशवंत सिंह से रिलेटेड चैप्टर है, उसमें ये दिया हुआ है हैचिंग फेस में करके, ठीक है, लाइंस में जो है, और कहीं कहीं ऐसे हैच भी किया है और लाइंस वाली शेडिंग भी उसमें दी है। जब आप उस बुक को खोलेंगे तो उन पिक्चर्स को अच्छे से देखना। अब स्ट्रिपलिंग है, स्ट्रिपलिंग्स का मतलब है कि डॉट में शेडिंग। जब हम ऐसे light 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 dot और थोड़े दूर दूर लगाते हैं तो इस तरह से ये स्ट्रिपलिंग की लाइट शेड आ गई। थोड़ा सा डॉट थोड़े से डार्क करके लगाते हैं और थोड़ा नज़दीक नज़दीक लगाते हैं तो इस तरह से ये आपकी मिडल टोन आ गई। और जब डार्क डार्क डॉट हम ऐसे और नज़दीक नज़दीक लगाते हैं, ये देखिए नज़दीक नज़दीक लगाते जाएंगे और होंगे वो डॉट ही इस तरह से। थोड़ा पेंसिल को स्ट्रेस दे के लगाने हैं, ये देखिए। तो ये लाइट शेड आ गई, दूर दूर रहेंगे, मिडल शेड थोड़े नज़दीक और डार्क शेड में एक तो दबा के भी लगानी है पेंसिल और नज़दीक नज़दीक डॉट लगाने हैं। और नेक्स्ट है सॉफ्ट ब्लेंडिंग, जो आप अभी तक बेटा करते हैं आए हैं। देखिए हम इस तरह से शेडिंग करते हैं ना, ऐसे पेंसिल को zig zag zig zag zig zag करते हैं और उसके बाद उसके ऊपर ऐसे उंगली से, पेपर से, कॉटन से हम इस तरह से ऐसे उसको सॉफ्ट कर देते हैं। तो ये सॉफ्ट ब्लेंडिंग शेड है। ये लाइट शेड आ गई, थोड़ा सा मैं डार्क करूँगी मिडल शेड के लिए। और फिर जब हम इसको भी ऐसे सॉफ्ट कर देते हैं, हाथ से भी कर सकते हैं अगर नहीं तो पेपर से, कॉटन आप रख सकते हैं, छोटा सा कोई क्लोथ का टुकड़ा लेके उसको भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए, और अब ये डार्क शेड आ गई, ये देखिए डार्क डार्क कर दिया मैंने और इसको भी हमने ऐसे सॉफ्ट कर दिया। तो ये हमारी शेड्स हैं, सॉफ्ट ब्लेंडिंग, लाइट, मीडियम और डार्क।
तो ये पेज नंबर थ्री है जो पहले आप करेंगे, फिर उसके बाद नेक्स्ट वीक तक आप वाटर कलर्स ख़रीद लेंगे बेटा। ठीक है, आपने स्टूडेंट वाटर कलर ख़रीदने हैं जो केक्स में आते हैं और ज़ीरो नंबर का, थ्री और फाइव नंबर का राउंड ब्रश लेना है। एक पैलेट भी ले लेनी है जिसमें हम कलर मिक्सिंग करते हैं और वाटर के लिए जो कंटेनर है वो तो सभी के घरों में रहता है। तो नेक्स्ट मैं आपको पेज नंबर फोर का बताऊंगी कि हमने वाटर कलर कैसे करने हैं। तो अभी आप ये वाला पेज करेंगे, आज से स्टार्ट कर दीजिए, आपको हर हफ्ते वीडियो आ जाएगा ड्राइंग का। Thank you बेटा, करिए।